Hello and welcome to the ExtraClass English. आज हम करने वाले हैं आपकी story Should Wizard Hit Mommy by John Updike. ये स्टोरी रिवॉल्व करती है एक छोटी सी बच्ची के अराउंड जिसका नाम है जो और उसके फादर जैक। सोने से पहले हमेशा जैक जो को स्टोरी सुनाया करते थे और वो जो स्टोरीज थी उनका पैटर्न सिमिलर होता था। वो पैटर्न क्या था कि कोई भी एनिमल वो ले लेते थे, चाहे वो एक डोंकी हो चाहे मंकी हो, कोई भी एनिमल या फिश हो, और उसका नाम रख देते थे रॉजर। अब रॉजर को कोई प्रॉब्लम होती थी तो वो जाता था वाइज आउल के पास। वाइज आउल के पास जाता था तो आउल उन्हें डायरेक्ट करता था कि तुम जाओ विजर्ड के पास। विजर्ड के पास जब रॉजर जाता था तो विजर्ड उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कर देता था और इन एक्सचेंज वो उससे पैसे माँगता था। अब रॉजर के पास पैसे नहीं होते थे जब देने को, तो विजर्ड उसे ये भी बता देता था कि पैसे कहाँ से मिलेंगे और वो फिर उसे पे कर देता था। रॉजर खुश हो जाता था और हँसते खेलते अपने फादर के साथ घर चला जाता था। तो ये जो पैटर्न था हमेशा ही कंटिन्यू करते थे जैक जब भी वो स्टोरी सुनाते थे जो को। अब एक दिन ऐसे ही सैटरडे को वो उसको स्टोरी सुनाने के लिए बैठे। अब जैसे ही वो सोच रहे थे कि रॉजर इस बार कौन सा एनिमल होगा, वैसे ही जो ने रिस्पॉन्ड किया स्कंक। स्कंक एक ऐसा एनिमल होता है जो काफी ज्यादा स्मेली होता है। तो अब वो बताना शुरू करते हैं कि ये स्टोरी है रॉजर स्कंक के बारे में। अब क्योंकि वो बहुत ज़्यादा स्मेली था इसीलिए उसके पास कोई भी एनिमल नहीं आता था। वो एक बच्चा था, उसका मन करता था कि वो बाकी सारे बच्चों के साथ खेले, उनके साथ बैठे, लेकिन कोई भी बच्चा उसके पास खेलने के लिए नहीं आता था, कोई भी उसका फ्रेंड नहीं बनता था। अब जैसे ये बात वो बताते हैं जो को, तो जो को बुरा लगता है क्योंकि कहीं ना कहीं जो उसको अपने साथ रिलेट करती है, क्योंकि वो सोचती है कि ये भी बच्चा था और मैं भी बच्ची हूँ। तो ऐसे वो यहाँ पे बताते हैं कि अपनी प्रॉब्लम को लेकर ये जो रॉजर स्कंक है वो जाता है वाइज आउल के पास, और वाइज आउल क्या कहता है कि वो जाए विजर्ड के पास। अब जब वो विजर्ड के पास जाता है और उससे कहता है कि मुझ में से बहुत ज़्यादा स्मेल आती है, इसीलिए मेरे कोई फ्रेंड्स नहीं बन पाते, कोई मेरे साथ खेल नहीं पाता, तो जो विजर्ड है वो उसकी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। अब क्या होता है, वो उससे पूछता है कि तुम क्या चाहते हो कि तुम में से किसकी खुशबू आए, तो वो बहुत हैप्पीली रिप्लाई करता है कि हाँ, मेरे में से रोजेस की खुशबू जो है वो आनी चाहिए। तो जो विजर्ड है वो एग्री कर देता है एंड वो अपनी मैजिक वॉन्ड से मैजिक करता है एंड ये जो रॉजर स्कंक है it start smelling like roses. अब क्या होता है, रॉजर स्कंक बहुत ज्यादा हैप्पी होता है। अब बीच में क्या होता है, जब जैक ये स्टोरी सुना रहे होते हैं जो को, तो वो बीच में काफी सारे क्वेश्चंस जो है वो पुट अप करने लग जाती है। क्यों? क्योंकि अब वो बड़ी हो रही है, वो क्यूरियस है, तो उसे बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो अच्छा लगता है पूछना। जैसे वो अपने फादर से पूछती है कि विजर्ड्स रियल होते हैं कि नहीं होते हैं, और जब कोई उसके फादर इस स्टोरी में कोई ना कोई गड़बड़ करते हैं तो वो करेक्ट भी कर देती है। लेकिन उसके फादर को ये पसंद नहीं आता। उसके फादर को अच्छा लगता है कि वो चुपचाप ध्यान से फुल कंसंट्रेशन से उनकी बात सुने।
ऐसा उनको बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता कि वो उनको इंटरप्ट करे। अब जैसे ही वो इस कहानी को कंटिन्यू करते हैं कि रॉजर स्कंक जाता है, सब अपने उसके फ्रेंड्स बन जाते हैं, वो सबके साथ खेलता है, तो जो को ऐसा लगता है कि ये स्टोरी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। लेकिन फिर जैक उसकी अटेंशन पाने के लिए उसे बोलते हैं कि नहीं, ये स्टोरी यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। तो जो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है। एंड जैक इस कंटिन्यू करते हैं स्टोरी को कि होता क्या है, उसकी जो मदर है, रॉजर स्कंक की जो मदर है, वो आ जाती है और वो पूछती है कि ऑफुल स्मेल क्या है। अब जो इस बात को सुन के काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाती है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि ये ऑफुल स्मेल थोड़ी ना है, इसमें से तो बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, इसके सारे फ्रेंड्स बन गए हैं इसकी वजह से। तो जैक कंटिन्यू करते हैं कि नहीं, उसकी जो मदर है वो उसे कहती है रॉजर स्कंक को कि ये तुम्हारे में से खुशबू कैसे आई। तो रॉजर स्कंक जो है वो अपनी मदर को बताता है कि मैं विजर्ड के पास गया था और विजर्ड की हेल्प से मेरे में से इतनी अच्छी खुशबू जो है वो आ रही है। तो जो उसकी मदर है वो रॉजर स्कंक को मना करती है कि नहीं, तुम एक स्कंक हो तो तुम में से वैसी ही स्मेल जो है वो आनी चाहिए, तुम चलो मेरे साथ वापस उस विजर्ड के पास, मैं उसको हिट करूंगी और वो उसे कहूंगी कि तुम्हारी जो ओरिजिनल स्मेल है वो तुम्हें वापस करे विद his magic. अब जो जब इस बात को सुनती है तो उसको काफ़ी ज़्यादा शौक लगता है, क्योंकि उससे ऐसा लगता है कि रॉजर स्कंक की जो मदर है वो ऐसा क्यों कर रही है, इतनी अच्छी उसमें से खुशबू आ रही थी, उसके फ्रेंड्स बन रहे थे, फिर ये ऐसा क्यों कर रही है। तो उसको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि रॉजर स्कंक की जो मदर है वो इस स्टोरी की विलन है। अब होता क्या है, जैसे ही जैक कंटिन्यू करते हैं स्टोरी को कि ये जो रॉजर स्कंक की मदर है जाती है विजर्ड के पास, उसे हिट करती है और वापस से जो स्कंक है, रॉजर स्कंक है, उसमें से एक स्कंक की स्मेल आ जाती है। तो जैक इस स्टोरी को यहाँ पे ख़त्म कर देते हैं कि फाइनली फिर वो खुशी-खुशी घर चले जाते हैं एंड उनके फादर आ जाते हैं एंड वो एंजॉय करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो को ये जो एंडिंग है स्टोरी की बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती। वो अपने फादर से कहती है कि नहीं, आप कल मुझे एक स्टोरी सुनाओगे और उसकी एंडिंग ये होगी कि जब ये जो मदर है रॉजर स्कंक की विजर्ड के पास जाएगी तो विजर्ड मदर को हिट करेगा और उसको ये कहेगा कि नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि जो को ऐसा लगा कि इतनी अच्छी खुशबू की वजह से ही रॉजर स्कंक के फ्रेंड्स बने, उसको अच्छा लगा, वो हैप्पी हुआ एंड उसको एक्सेप्टेड फील हुआ, इसीलिए उसको वापस वो जो बैड स्मेल है वो नहीं मिलनी चाहिए विजर्ड से। तो यही बात जो है जो बोलती है जैक को, लेकिन जैक उसे मना कर देते हैं और कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, ये स्टोरी यही खत्म होती है। क्यों? क्योंकि रॉजर स्कंक जो है वो अपनी मदर की बात मान लेता है। अब जैसे ही जैक जो को ये स्टोरी सुना देते हैं उसके बाद वो फटाफट से नीचे जाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि उनकी जो वाइफ क्लेयर है वो सिक्स मंथ्स प्रेग्नेंट है और वो इधर उधर फर्नीचर मूव कर रही है, काम कर रही है, जो कि उसको नहीं करना चाहिए।
पर उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आ रहा होता है क्योंकि जो उनकी बात नहीं सुन रही होती वो उनको इंटरप्ट भी कर रही होती है, प्लस वो बिल्कुल भी इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर रही होती जो इस स्टोरी की एंडिंग उन्होंने बताई है उसे। अब वो जैसे ही नीचे जाते हैं वैसे ही वो अपनी वाइफ को देखते हैं और एक तरीके से उन्हें केज लगता है और काफ़ी स्ट्रेंज लगता है। मतलब उनका मन तो था कि वो नीचे आते काफ़ी जल्दी और हेल्प करते, बट जो की वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा डिले हो गया था उनकी हेल्प करने में। तो जब वो नीचे आते हैं तो उनको मन नहीं करता कि वो अपनी वाइफ से बात करें, उन्हें टच करें या कोई भी काम में उसकी हेल्प करें। एंड यहाँ पे ये जो स्टोरी है वो ख़त्म हो जाती है। अब अगर इस स्टोरी की बात करें तो हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो स्टोरी है ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है जो के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक छोटे बच्चे के पॉइंट ऑफ व्यू से और जैक के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि काफ़ी बड़े हैं। अब यहाँ पे दो पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, जैसे कि जो जो का व्यू है उसमें उसे ऐसा लगता है कि फ्रेंड्स बनाने के लिए हमें अपने आप को बदलना पड़ेगा, हम तभी एक्सेप्ट हो पाएंगे जब हम अपने आप को चेंज करेंगे, हमारी जो लुक्स है, हमारी जो पर्सनालिटी है, जब हम उसको चेंज करेंगे। क्योंकि वो बच्ची है इसीलिए वो रॉजर स्कंक से रिलेट कर रही थी, इसीलिए वो काफ़ी ज़्यादा हैप्पी हो रही थी जब उसके साथ, जब वो उसमें से अच्छी खुशबू आ रही थी और उसके काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड्स बन रहे थे। वहीं अगर हम सेम बात करें जैक की, तो जैक जो ये स्टोरी है वो काफ़ी ज़्यादा मैच्योर पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि किस तरीके से अपने फ्रेंड्स बनाने के लिए आपको चेंज होना ज़रूरी नहीं है या अपनी अपीयरेंसेस जो हैं उसको चेंज करना ज़रूरी नहीं है। जो आपके फ्रेंड्स हैं eventually they will get used to it and फिर वो आपके हमेशा फ्रेंड्स रहेंगे, वो आपको एक्सेप्ट करेंगे। तो ये जो दो डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज हैं यहाँ पे देखे गए हैं, जैक का और जो का। जहाँ जो का बहुत ही childish immature point of view है, वहीं दूसरी तरफ जैक का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो है mature point of view. Another thing जो इस स्टोरी में नोट करने वाली बात है वो इसका है title, should wizard hit mommy. अब जब जो इस बात को कहती है कि वापस से जो मम्मी है जब वो जाएगी विजर्ड के पास तो विजर्ड उसे हिट करेगा, तो यहाँ पे ये शो करता है कि कहीं ना कहीं उसने ये सब चीज़ें देखी होंगी, विटनेस करी होंगी, यानी उसके मदर और फादर के रिलेशनशिप में हो सकता है इस तरीके की वायलेंस जो है वो उसने कहीं ना कहीं देखी है, तभी उसने यहाँ पे कहा, क्या बोला था कि the wizard should hit mommy. So ये दो पॉइंट्स जो हैं ये आपको इस स्टोरी में याद रखने हैं। सो इवन दो जैक का पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी ज़्यादा मेच्योर था एंड जो का पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी ज़्यादा चाइल्डिश था, लेकिन फिर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आप इन दोनों में से किसके पॉइंट ऑफ व्यू को सपोर्ट करते हो, जैक के पॉइंट ऑफ व्यू को या जो के पॉइंट ऑफ व्यू को, और इसके पीछे मुझे अपना रीजन भी बताना। सो, ये तो हमने कवर करी summary of the chapter should wizard hit mommy by John Updike. That's all for this video. Now until the next video, keep practicing, keep learning.